जय हिंद friends, myself Sumit Lakshkar. Twenty minutes के अंदर Chapter 1 history कंप्लीट करने वाले हैं। देखिए, चैप्टर का नाम समझिए, the rise of nationalism in europe. Chapter 2 का नाम क्या है? Nationalism in India. और इस चैप्टर का नाम क्या है? द राइज। मतलब क्या? मतलब उदय होना नेशनलिज्म का यूरोप में। मतलब क्या है मेरा? राष्ट्रवाद का उदय होना यूरोप में, ये है इसका मतलब। और Chapter 2 का नाम नेशनलिज्म इन इंडिया, यानी राष्ट्रवाद भारत में कैसा रहा। इससे फ़र्क क्या है कि यूरोप, यूरोप में जो चीज़ उदय हुई है वो बाद में इंडिया में आई है। नेशन स्टेट का कॉन्सेप्ट, हम अपनी एक पॉलिटिकल और इकोनॉमिकल आइडेंटिटी बनाएंगे, ये हमारे जो भारत में हुआ था कि हम एक कॉमन एनिमी के अगेंस्ट में स्ट्रगल कर रहे हैं, तो हमने अपने बीच में एक यूनिटी को डिस्कवर करा। यहाँ पे एक अलग चीज़ थी, आपको पेंटिंग और लिटरेचर, ये दो ऐसी चीज़ें हैं जो कि आपको इतिहास का पूरे दर्शन दिखाती हैं, यानी दिखाती हैं कि उस समय में क्या हो रहा था, उस समय सोसाइटी के क्या हाल थे। पेंटिंग देखोगे आप, the dream of world wide democratic and social republic, Frederick सूर्य के द्वारा बनाई गई है, 1848 की पेंटिंग है। टाइम देखो 1848, यानी जिस समय फ्रांस में एक बार फिर से रेवोल्यूशन हो रहा था। इस समय आप देखोगे पेंटिंग में, आप देखो कि सारे पुरुष और महिला एक ही लंबी सी पटरी बनाते हुए, ट्रेन बनाते हुए स्टैचू ऑफ लिबर्टी की तरफ जा रहे हैं, यानी आज़ादी की बात कर रहे हैं। और उस स्टैचू के पास हाथ में एनलाइटनमेंट की टॉर्च है और मेल के राइट्स के चार्टर है, चार्टर ऑफ मेल राइट। और ज़मीन में देखोगे कि राजा महाराजा के सिंबल, उनका क्राउन, उनका सिंहासन, वो जो उनको सिंबलाइज करती हैं चीज़ें, वो टूटी फूटी पड़ी हुई हैं, बिखरी हुई हैं। मतलब क्या है सभी चीज़ों का कि लोग इन सभी चीज़ों को रौंद देते हुए आज़ादी की तरफ जा रहे हैं, लिबर्टी की बात कर रहे हैं। और देखो यूटोपियन विजन, सभी जो विश्व के लोग हैं, दुनिया के सभी लोग, ह्यूमन, ह्यूमन सिविलाइजेशन डिवाइडेड हो चुकी है अलग अलग नेशंस में, जिसको हम एक व्यक्ति को हम देखते हैं और उसके हम नेशनल कॉस्ट्यूम या फिर नेशनल फ्लैग से अपन पहचानते हैं कि वो किस देश का व्यक्ति है। पाकिस्तान के किसी देश के व्यक्ति को अपन उसका फ्लैग देखेंगे और पहचानेंगे कि हाँ वो किस देश का व्यक्ति है। चाइना की किसी देश, किसी व्यक्ति का नेशन फ्लैग, नेशनल फ्लैग देखेंगे तब हम पहचानेंगे वो किस देश का व्यक्ति है। और क्या कहते हैं वो देखो, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका ने स्टैचू को पास कर लिया, मतलब उसमें आज़ादी हो चुकी है। 1789 में अमेरिका आज़ाद हो चुका था और 1848 की पेंटिंग है, मतलब क्या, अमेरिका आज़ाद हो चुका है, इसलिए उसने स्टैचू ऑफ लिबर्टी को पास कर लिया है। फ्रांस दरवाजे पे खड़ा है क्योंकि 1848 में फ्रांस में रेवोल्यूशन हो रहा था। और follow followed by Germany, Italy, Russia, Hungary, Poland, England, इन सभी देशों में अभी लड़ाई चल रही है। तो इससे आपने अंदाज़ा लगाया कि हाँ, उस समय यूरोप की सोसाइटी में हो क्या रहा था। Emergence of all these changes were concept of nation state in the place of multinational dynamic empire. यानी ये शब्द देखो, मल्टीनेशनल यानी एक से अधिक देशों पर राज करने वाला, डायनेस्टिक यानी बहुत बड़ा साम्राज्य, उसकी जगह पर छोटे छोटे ही सही बट नेशन स्टेट की बातें हो रही हैं, नेशन स्टेट बन रहे हैं। ये है कॉन्सेप्ट। इमरजेंस हो रहा है, शब्द देखो, इमरजेंस, उदय हो रहा है, इमरजेंस हो रही है, द राइज हो रहा है, समझे? चलो ये फोटो तो आपको क्लियर हो चुकी है। अब हम स्टार्ट करते हैं हमारे जहां हमने क्लास नाइन्थ में ख़त्म करा था वहीं से स्टार्ट करते हैं, फ्रेंच रेवोल्यूशन से। फ्रेंच रेवोल्यूशन हुआ था 1789 में, सॉरी मैं माफ़ी चाहूँगा, अमेरिका आज़ाद हुआ था 1787 में और फ्रांस आज़ाद, फ्रांस में रेवोल्यूशन हुआ था 1789 में। ओके, अमेरिका दो साल पहले आज़ाद हो गया था। फ्रांस में जो राजा को हटाने के बाद जो एक पावर आई थी नेशनल असेंबली, उसने लोगों के बीच में कैसे कलेक्टिव बिलोंगिंगनेस पैदा करी, उसने कई सारे टाइटल्स चलाए। आप ये देखोगे कि अगर सरकार को आपके बीच में यूनिटी डिस्कवर करनी है, आपको एकजुट करना है, तो वो कई तरह के टाइटल चला दी, कई तरह के टाइटल्स चलाएगी, एक नया फ्लैग इंट्रोड्यूस कर देगी जो कि सभी देशों, सभी लोगों को दर्शाता हो, सभी क्लासेस को दर्शाता हो। और स्टेट जनरल जो पहले वाली अथॉरिटी थी उसका नाम चेंज करके नेशनल असेंबली कर दिया गया था और सभी लोगों को इक्वल राइट्स दे दिए गए थे। जो लोगों का इंटरेस्ट था गवर्नमेंट ने उसको फुलफिल कर दिया। लोगों का इंटरेस्ट क्या था, सर हमें इक्वल ट्रीटमेंट दे दो, सर हमारे जो ड्यूज़ हैं उनको कम कर दो, sir equal weight and measurement लेकर दो ताकि हम बिजनेस कर सकें। क्लियर? हाँ। अब बाद में उसने अपने आप को एक मिशन पे डेवलप करा, मिशन पे डिक्लेयर करा कि हम एक मिशन पे हैं और फ्रांस आर्मीज मूव की अदर यूरोपियन कंट्रीज़ की तरफ, जैसे कि जर्मनी हो गया, इटली हो गया, डेनमार्क हो गया, नीदरलैंड हो गया, बेल्जियम हो गया, इन सभी आर्मीज, इन सभी कंट्रीज़ की तरफ मूव करी। अब बाद में क्या हुआ देखो, जब नेपोलियन ने, जो नेपोलियन जो कि एक लीडर था, मिलिट्री लीडर था, उसने जहाँ जहाँ पे अपना राज करा वहाँ पर उसने नेपोलियन कोड 1804 लगाया, जिसके तहत उसने गिल्ड रिस्ट्रिक्शन यानी ट्रेड के लिए जो यूनियन बनती थी ट्रेडर्स की, उसको बनने के लिए हाँ कर दिया। यानी पहले उसके ऊपर रिस्ट्रिक्शन था, अब वो हट चुका है।
Second, administrative division and due reduce. जो कर्ज थे, लोगों के कर्ज थे, उनको ख़त्म करा उसने। ऑब्वियसली जो लोगों का इंटरेस्ट था, इंटरेस्ट था उसने उनको फुलफिल कर दिया तो लोग उससे खुश हो गए। और क्या इंटरेस्ट था लोगों का, देखो एडमिनिस्ट्रेटिव डिवीजन उसने करे, वेट एंड मेजरमेंट उसने अच्छे से कर दिया। देखो मेरी सुबह के टाइम पे, सुबह के टाइम पे मेरी ज़बान थोड़ी फ्लक्चुएट करती है तो माफ़ी चाहूँगा मैं। पूरी कंट्री में इक्वल वेट एंड मेजरमेंट करिए, मतलब क्या कि सभी लोग आराम से ट्रेड कर सकते हैं। अब ट्रांसपोर्टेशन और कम्युनिकेशन सिस्टम अच्छे करती है, फैसिलिटीज़ अच्छी प्रोवाइड करती हैं, कैपिटल, कैपिटल की मूवमेंट हो रही है, पूरी कंट्री के अंदर कैपिटल पैसे बह रहा है, गुड्स बह रहे हैं, तो ट्रेड हो रहा है आराम से, और लोगों का फ़ायदा हो रहा है, लोगों का इकोनॉमिकली फ़ायदा हो रहा है, ग्रोथ हो रही है उनकी, ठीक है। बट जो लोगों का इनिशियल एंथुजियाज्म था, यानी जो लोगों का शुरुआती उत्साह था, एंथुजियाज्म था, उत्साह था इन सभी चीज़ों को देखकर, वो बाद में हॉस्टिलिटी में कन्वर्ट हो गया। क्यों? क्योंकि उनको लगने लगा कि हमारी खुद की एक पॉलिटिकल आइडेंटिटी नहीं है, हमारा खुद का एक साम्राज्य नहीं है, हमारे, हमें रिप्रेजेंट करने वाला हमारा राजा नहीं है। हम हैं तो आज़ाद हैं, हमारे पास पैसा है, बट हम इसे करें क्या कि हमारा देश ही आज़ाद नहीं है। ये फीलिंग लोगों के बीच में आने लगी। सो लोगों के दिल में ये फीलिंग आने लगी कि हम इस पैसे करें क्या, हमारा देश तो आज़ाद है नहीं। इसलिए उनकी इनिशियल एंथुजियाज्म कन्वर्ट हो गया हॉस्टिलिटी में। अब nationalism in europe में बना है, मेकिंग राइज हुआ है ना, बना है। आपको मैं एक एग्जांपल दूंगा हैब्सबर्ग एम्पायर का, जो कि आपको बताता है कि यूरोप कित-, कि यूरोप कितना ज़्यादा डाइवर्स है। ऑस्ट्रिया हंगरी के ऊपर रूल करते हैं हैब्सबर्ग एम्पायर, और Alpine region, Tyrol, Galicia, Lombardy, Venetia, Bohemia, ये सभी अलग अलग क्षेत्र हैं हैब्सबर्ग एम्पायर के, जहाँ पर अलग अलग लैंग्वेज बोली जाती है, अलग अलग भाषाएं बोली जाती हैं। इससे आपको पता चलता है कि यूरोप कितना ज़्यादा डाइवर्स है भाषा के बेसिस पे। ये तो हमने एक बेसिस पे देखा है कितना ज़्यादा डाइवर्स है भाषा के बेसिस पे, और भी कितने बेसिस होंगे जिनके ऊपर यूरोप डिवाइड होगा। चलो हम देखेंगे aristocracy and new middle class. हम देख रहे हैं ना कि कैसे मेकिंग हुई नेशनलिज्म की, कैसे नेशनलिज्म बना। एरिस्टोक्रेसी क्लास वो यूनाइट कैसे रहती है, राजा महाराजा, मतलब एरिस्टोक्रेसी मतलब क्या, वो राजा, वो महाराजा, वो सम्राट, वो एरिस्टोक्रेट, वो यूनाइट कैसे रहते हैं। सभी एक ही रॉयल लाइफ जीते हैं, एक ही जैसी लाइफ, सभी की सेम लैंग्वेज है, फ्रांस लैंग्वेज, फ्रेंच लैंग्वेज, सभी अपनी अपनी बरा-, बरादरी में, बराबरी नहीं बरादरी, यानी अपनी तरह के एरिस्टोक्रेट के साथ अपने बच्चों की शादी करते हैं, यानी अपनी ही ग्रुप, अपनी ही, अ, लेवल के जो एरिस्टोक्रेट हो या अपने से बड़ा लेवल का, उसके साथ शादी करते हैं। पावरफुल ग्रुप है और स्मॉल नंबर में है। आपको हर सोसाइटी में देखने को मिलेगा कोई ना कोई एक ग्रुप होगा जो पावर, पावर में होगा और स्मॉल नंबर में होगा।
अब यहाँ से एक न्यू मिडिल क्लास फॉर्म हुई। अब कोई ना कोई पावर में है तो कोई ना कोई दबाव में भी होगा, क्योंकि ये राज कर रहे हैं तो किसके ऊपर राज कर रहे हैं? पीजेंट्स के ऊपर, गरीबों के ऊपर। अब जो पीजेंट्स गरीब हैं, वहाँ पे जैसे ये इंडस्ट्रीज आई, वो वहाँ जाके काम करने लगे। पहले तो किसान थे, किसान थे तो क्या हुआ कि उनको हाथ जोड़ के खड़े रहना पड़ता था इनके सामने, या तो इनकी बड़ी बड़ी फील्ड्स पे काम करो क्योंकि इनके पास बहुत सारी प्रॉपर्टी है, बहुत सारी प्रॉपर्टी है इनके पास, या फिर अपने छोटे छोटे बल्क में जो खेत चला, खेत चला रहे हो, आके फिर इनको टैक्स, आके फिर इनको टैक्स दो, ऐसा। अब वो धीरे धीरे इंडस्ट्रीज़ में शिफ्ट हुए, धीरे धीरे वो इंडस्ट्रीज़ में शिफ्ट हुए तो उन्होंने प्रोफेशन अपना चेंज कर दिया और वो बन गए बिजनेसमैन और प्रोफेशनलिस्ट, बिजनेसमैन और प्रोफेशनलिस्ट। अब यहाँ से एक लिबरल क्लास फॉर्म हुई। लिबरल मतलब क्या? जो फ्री होने की बात करे, जो आज़ादी की बात करे। लिबरल मतलब, लिबरल का मतलब होता है फ्री। तो लिबरलिज्म मतलब क्या? मतलब वो आइडियोलॉजी, I S M यानी आइज्म मतलब क्या कि किसी न किसी आइडियोलॉजी की बात हो रही है। लिबरलिज्म मतलब क्या? आज़ादी की बात हो रही है। Idea of national unity in entire earlier eighteen century, यानी जो देश की यूनिटी की बात होती थी एटीन सेंचुरी के स्टार्टिंग में, वो और ज़्यादा उठने लगी। लोग बात करते थे पॉलिटिकल और इकोनॉमिकल लिबरलिज्म की, मतलब क्या? नेशनलिज्म, यानी नेशनलिज्म मतलब क्या? मतलब हमारा अपना ही खुद का देश हो, वो साथ में मिल गया लिबरलिज्म के। मतलब लोग अब आज़ादी की बात कर रहे हैं प्लस देश की बात भी करेंगे। मीन्स अब आज़ादी की बात कर रहे हैं तो फिर वो धीरे धीरे देश की बात भी करेंगे। सर कहना क्या चाहते हो? लोग बात करते थे अपनी पॉलिटिकल और इकोनॉमिकल लिबरलिज्म की, यानी आज़ादी की। पॉलिटिकल कैसे? इक्वल ट्रीटमेंट दो, equal laws and equal law, equal laws दो, कॉन्स्टिट्यूशन दो, रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट दो और वोटिंग राइट्स दो सभी मेल को। ध्यान रखना सभी मेल को, पैट्रियार्कल सोसाइटी थी तो सभी मेल को। ऐसे पॉइंट्स लिखोगे ना, voting right for main, for man, तो ऐसे आपका आंसर क्लासिकल लगेगा कि हाँ बच्चे को समझ है, बच्चे में समझदारी है, बच्चा समझता है चीज़ों को। टीचर के सामने इंप्रेशन पड़ेगा, उसने जहाँ से भी पढ़ा है, उसके टीचर ने उसको बताया है कि हाँ छोटी छोटी चीज़ों को ऐसे एनालाइज करते हैं। अभी आप, अभी आप यहाँ पे लिख दोगे वेटिंग वोटिंग फॉर ऑल, तो वो गलत हो जाएगा। यहाँ पे आपको लिखना है वोटिंग फॉर मैन, तब वो आपका आंसर क्लासिकल लगेगा, तब वो आपको आपके एक पॉइंट के लिए दो मार्क्स देगा। होगा नहीं ऐसे, बट वो खुश हो जाएगा आपसे। एरिस्टोक्रेसी नहीं, ऑटोक्रेसी एंड क्लर्जिकल क्लासेस के जो प्रिविलेजेस थे, जैसे कि प्रीस्ट हो गए, क्षत्रिय क्लास हो गई, वो वहाँ पे भी होंगे, नोबल्स हो गए, क्लर्जिकल क्लास हो गई, उनके जो प्रिविलेजेस थे उनको ख़त्म करो, ऐसी बातें करते थे। और इकोनॉमिकल कैसे? कॉस्ट कटिंग कर दो, ट्रेड करने दो, ट्रेड बैरियर हटा दो और वेट एंड मेजरमेंट इक्वल कर दो, कंट्रीज नंबर रिड्यूस कर दो और ग्लोबलाइजेशन करो, मतलब क्या अलग अलग कंट्रीज का मार्केट को कनेक्ट होने दो, ऐसा, ठीक है। तो ऐसी ऐसी बातें इमर्ज होने लगी। अब लोग अपने फ़ायदे की बात कर रहे हैं, पॉलिटिकल इकोनॉमिकल आइडेंटिटी अपने फ़ायदे के लिए, बट यहाँ पे एक नए नेशन नेशनलिज्म एक इमर्ज हो रहा है, इसलिए इस चैप्टर का नाम है the rise of nationalism in Europe. शायद मैं ठीक से नहीं बोल पा रहा हूँ, माफ़ी चाहूँगा, क्योंकि सुबह का टाइम है तो फिर मुझे दिक्कत होती है।
प्लीज़ आप थोड़ा कॉम्प्रोमाइज़ करिएगा। A new conservatism conservatism after 1815, यानी जब नेपोलियन की हार हो गई 1815 ने आपको यहाँ पे डेट दी हुई है। आपको कहीं भी अगर कोई डेट दी है तो आप उससे डरो मत, आप समझो कि आपको डेट यहाँ पे क्यों दी है। आपको बुक बताना चाहती है कि हाँ इस समय में कुछ हुआ था तभी मैंने तभी मैंने आपको डेट दी है, क्योंकि डेट तो आपके जन्म की भी है, बट वो तो किसी ना किसी बुक में नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि उस समय क्योंकि आपने कोई बड़ा काम नहीं करा है। यहाँ पे कोई ना कोई बड़ा काम हुआ है तभी आपको यहाँ पर डेट दी हुई है। क्या बड़ा काम हुआ है? जो मॉडर्नाइजेशन कर रहा था लीडर, मिलिट्री लीडर, क्या नाम था? नेपोलियन, उसकी हार हो चुकी है। पावर्स कौन कौन सी हैं? यूरोपियन पावर जैसे कि रिप्रेजेंटेटिव ऑफ यूरोपियन पावर जैसे कि ब्रिटेन, रशिया, प्रूशिया और ऑस्ट्रिया। ऑस्ट्रियन चांसलर ड्यूक मेटरनिक थे, उन्होंने उनके ही जहाँ पर उनकी एक कंट्री है, कंट्री है ऑस्ट्रिया। ऑस्ट्रिया के अंदर एक सिटी है वेनिया, वियना, सॉरी वियना। वियना में ट्रीटी हुई थी, इसलिए इसका नाम ट्रीटी ऑफ वियना है। 1815 जब जब नेपोलियन की हार हुई, नेपोलियन की हार हुई थी तभी। और इसको होल्ड कर, इसको होस्ट करा था, यानी इसकी, इसके जो होस्ट होते हैं ना, जो कि जज टाइप के, वो थे Duke Metternich, Austrian chancellor. Obviously उनकी जो, जो जिस कंट्री में हो रहा है उस कंट्री का जो लीडर होगा, आज हमारी कंट्री में जी ट्वेंटी हुआ था, तो आज हमारी जो कंट्री का लीडर है उसने ही होस्ट करा था जी ट्वेंटी को, यानी नरेंद्र मोदी जी हमारे प्राइम मिनिस्टर। वैसे ही जब वहाँ पर ट्रीटी ऑफ वियना हुई थी 1815 में, तो ड्यूक मेटरनिक जो कि उस कंट्री के राजा हैं, उन्होंने इस कंट्री को होल्ड करा था, इस मीटिंग को होस्ट करा था। ओके, ठीक है। उन्होंने जो ट्रेडिशनल इंस्टीट्यूशन थे उनको प्रमोट करा, जैसे कि क्लर्जिकल प्रिविलेजेस और, और वो राजा है ना, एरिस्टोक्रेसी के प्रिविलेजेस, उनको उसने, इन लोगों ने प्रेफर करा। बट उन्होंने मॉडर्नाइजेशन को ऐसा गंदे से ऐसा नहीं देखा कि हाँ मॉडर्नाइजेशन हुआ था इसकी वजह से हमारी जो पावर थी वो चली गई थी, हम मॉडर्नाइजेशन नहीं करने देंगे। नहीं, उन्होंने उसको अपने फ़ायदे के लिए इस्तेमाल करा। ये राजा क्लास है बेटा, ये राजा क्लास, ये राजा है, ये लोग राजा हैं, इनका इंटरेस्ट जहाँ होगा ये उस चीज़ को ज़रूर अडॉप्ट करेंगे। ये वो नहीं है जो बेवकूफ़ हों, ये समझदार लोग हैं। इनको पता है कि इनको कहाँ किस चीज़ को अपने फ़ायदे के लिए इस्तेमाल करना है। मॉडर्नाइजेशन करा, मॉडर्न आर्मीज, एफिशिएंट ब्यूरोक्रेसी और डायनामिक इकोनॉमी, इकोनॉमी, इन सब चीज़ों से क्या हुआ कि इन लोगों की पावर तो गई थी, बट इन लोगों ने रियलाइज़ करा कि हमारी पावर भी स्ट्रॉन्ग कर सकती हैं चीज़ें। कोई चीज़ ख़राब नहीं होती, कोई चीज़ अच्छी नहीं होती, बस आपको आना चाहिए कि आप उस चीज़ को इस्तेमाल कैसे करो। यहाँ से आपको एक सीख मिली है कि कोई चीज़ ख़राब नहीं होती, कोई चीज़ अच्छी नहीं होती, बस आपको आना चाहिए, आप समझदार हो कि आपको किस चीज़ को कैसे इस्तेमाल करना है। आ जाओ। ट्रीटी ऑफ वियना में क्या क्या बात हुई, बात हुई थी? वही सबसे पहला काम क्या करेंगे, जहाँ से नेपोलियन यानी जहाँ से एक आर्मी खड़ी हुई थी फ्रांस से, उसके आसपास पहले बाउंड्रीज, उसकी बाउंड्रीज में बहुत सारी स्टेट बना देंगे और जो पुरानी बॉर्बन डायनेस्टी थी उसको वापस से पावर में ले आएंगे ताकि कोई और ने-, नेशनल असेंबली खड़ी ना हो। Okay, parts of conquerors conquest distributed among themselves. तो उन्होंने अपने आपस में बांट लिए जो राज, राजा का साम्राज्य था उसको। ऑब्वियसली आपने जिसको हराया है तो उससे कुछ ना कुछ तो लोगे, यानी उसका जो साम्राज्य था उसको आपस में बांट लोगे। और उन्होंने फ्रांस का जो फ्रांस की कंट्री नहीं ली, फ्रांस की जीती हुई कंट्रीज ली। इससे आपको क्या दिखता है कि अगर फ्रांस की कंट्री लेते तो बात तो वही हो जाती, लोगों के अंदर में आक्रोश था कि हमारी कंट्री, लोगों के अं-, अंदर में आक्रोश था कि हमारे नेपोलियन को हरा दिया, ऊपर से तुम दूसरे उन लोगों के ऊपर राज भी कर लोगे तो दिक्कत हो जाएगी। यानी उन्होंने लोग, लोग गुस्सा ना हो जाए, लोग रेवोल्यूशन ना कर दें, एक नया रेवोल्यूशन ना खड़ा हो जाए, इसलिए उन्होंने जो पुरानी थी कौन डायनेस्टी, बॉर्बन डायनेस्टी, उसको रीगन करा, ना कि खुद कम, ना कि खुद कब्जा कर लिया। समझ गए? ठीक है सर। और जो नई कंजर्वेटिव रजीम थी ये, और क्या क्या हुआ था, देखो पोल-, रशिया ने ऑक्यूपाई कर लिया था पोलैंड को, और भी कई सारी चेंजेस हुए थे। आप उन सब चीज़ों को मत देखो, आपके पास बड़ी बड़ी चीज़ें ध्यान रखनी है, आपको छोटी छोटी चीज़ें खुद बनानी आनी चाहिए। हम्म। देखो जो नई कंजर्वेटिव रजीम सेटअप की गई थी वो अपना क्रिटिसिज्म नहीं फेस करती। आज भी आप देखोगे कई सारे पुजारी पं-, पुजारी पंडित होते हैं, वो अपना क्रिटिसिज्म नहीं झेल सकते। ज़बान भल, ज़बान भले ही उनकी बहुत तेज़ होती है, बहुत बहुत बोलते हैं वो, बट वो अपना क्रिटिसिज्म नहीं झेल सकते कैसे भी, कोई ना कोई जवाब देना ही है उनको। ये भी नहीं झेलते थे अपने क्रिटिसिज्म, बहुत ज़्यादा सेंसरशिप करते थे कि क्या लिख रहे हो, क्या लिख रहे हो, अखबार में क्या लिख रहे हो, ऐसे लोगों को, लोगों को क्या बता रहे हो, और बहुत ज़्यादा लॉज इम्पोज करते थे। ऑब्वियसली वो पावर में है तो लॉज इम्पोज करेंगे। अब यहाँ से देखो, अब वो लॉज इम्पोज कर रहे हैं यानी कंट्री कंट्रोल में कर रहे हैं, तो यहाँ से एक नई, पूरे यूरोप में एक नई धारा इमर्ज हुई। क्या? आतंकवाद की धारा। पहले आतंकवाद अलग था, पहले नेशनलिज्म वाला आतंकवाद था। आतंकवाद मतलब क्या होता है, मतलब विद्रोह करना। पहले लोग विद्रोह करते थे जो दमन कर रहा है उसके खिलाफ, अभी लोग विद्रोह करते हैं दमन करने के लिए, समझे? पहले आतंकवाद अलग था, ये जो है ये आतंकवादी हैं, रेवोल्यूशनरीज हैं, यानी रिफॉर्म की बात करते हैं। आप सीधे समझ लो, आपको इतनी ज़्यादा डीप में मत आओ। रेवोल्यूशनरीज यानी रेवोल्यूशन की बात करते हैं ये। 1815 अ फियर ऑफ रिप्रेशन, यानी डर था लोगों के बीच में कि अरे पावर में आ चुकी पावर, अब वो कंजर्वेटिव नहीं है, अब वो पावरफुल हैं, है कंजर्वेटिव ही, बट वो पावर में आ चुके हैं। तो अब हम, अब हमको दबना पड़ेगा, हमको भागना पड़ेगा, हमको अंडरग्राउंड होना पड़ेगा। गुज़ेपी मज़ीनी एक प्रोमिनेंट रेवोल्यूशनरी हैं। एटीन थर्टी, इनका जन्म हुआ था 1807 में जनुआ में।
1833 में यंग बर्नी और यंग इटली नाम की इन्होंने सोसाइटीज़ बनाई थी और इन्होंने कई सारी सोसाइटीज़ को ज्वाइन करा था। उनका आइडिया ये था कि जो पूरा वर्ल्ड है इसको भगवान ने बनाया है और हम सभी ने इसको बांट दिया है, हमें इसको नहीं बांटना चाहिए, हमें प्यार मोहब्बत से रहना चाहिए। अब यहाँ से एक नई एज स्टार्ट हुई है, रेवोल्यूशनरीज के बाद से एक नई स्टार्ट, नई एज स्टार्ट हुई है, द एज ऑफ रेवोल्यूशन, 1830 से लेकर 1848। अब देखो यहाँ पे फिर से डेट आ गई। सर डेट आ गई तो मतलब क्या है सर कि यहाँ से एक कुछ ना कुछ एक नई बात शुरू होगी। शुरुआत होती है एटीन थर्टी थर्टीन से। अब यहाँ पे आपको एटीन थर्टीज़ में ही शुरुआत क्यों हुई, क्योंकि ड्यूक मेटरनिख ने स्टेटमेंट दिया है, when France sneezes the rest of Europe catches cold. Louis Philippe जो राजा थे उनको हटा दिया गया, उनको भगा दिया गया, नहीं सॉरी माफ़ी चाहूँगा, उनको हटाया नहीं था, उनको एक कॉन्स्टिट्यूशन मोनार्क बना दिया था, बना दिया था। 15 साल का इन्होंने राजा अपना राज करा, 1815 से लेकर 1830 तक, 1830 तक। 15 साल बाद फिर से लोगों ने इसको एक कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्क बना दिया था। हम्म, फर्स्ट अपीवल हुआ था फ्रांस के अंदर, इसलिए डॉक्यूमेंट्री ड्यूक मेटरनिख ने स्टेटमेंट दिया है, जुलाई रेवोल्यूशन कहते हैं अपन इसको, when France sneezes the rest of Europe catches cold. और जुलाई रेवोल्यूशन के बाद फ्रांस ने छींक दिया तो पूरे यूरोप को सर्दी होगी, यानी ट्रीटी ऑफ कॉन्स्टेंटिनोपल एटीन थर्टीज़ में ग्रीस आज़ाद हो गया, किससे? ऑटोमन एम्पायर से। ऑटोमन एम्पायर पे कब्जा करा था, सॉरी ग्रीस पे कब्जा करा था ऑटोमन एम्पायर ने एटीन फोर्टीन नहीं फिफ्टीन सेंचुरी में। उसके बाद फिर रेनेसांस स्टार्ट हुआ। रेनेसांस के बाद फिर लोगों ने, उन लोगों ने अलग अलग कंट्रीज़ के डायरेक्ट सी रूट्स खोजे, जैसे कि अमेरिका और इंडिया। समझ गए? देखो अब यहाँ से 1830 से लेकर 1840 तक सीरीज में रेवोल्यूशन होंगे। इंडिपेंडेंस ऑफ ग्रीस हो गई, ट्रीटी ऑफ कॉन्स्टेंटिनोपल 1832, ब्रुसेल्स आज़ाद हो गया। ब्रुसेल्स राजधानी है बेल्जियम की। अगर आप दिल्ली बोलते हो तो आप दिल्ली नहीं बोल रहे, आपकी दिल्ली के बोलने का दो मतलब है, या तो दिल्ली जो कैपिटल है इंडिया की वो, या फिर पूरा भारत, क्योंकि आप किसी भी कंट्री को आप उस कंट्री के कैपिटल से डिनोट करते हो, राजधानी से डिनोट करते हो। अगर मैंने बोला शंघाई, शंघाई मतलब शंघाई नहीं, चाइना पूरा। अगर मैंने बोला न्यूयॉर्क नहीं, लंदन, लंदन नहीं, पूरा ब्रिटेन। समझ गए? हम किसी भी कंट्री को, ये हाई हाई क्लास की चीज़ें हैं, हम किसी भी कंट्री को उसके राजधानी से डिनोट करते हैं। यहाँ पे देखो ब्रुसेल्स लिखा है, यहाँ बेल्जियम नहीं लिखा, पर इसका मतलब क्या है? बेल्जियम पूरा। ब्रुसेल एक सिटी है, वो क्या आज़ाद होगा? पूरा बेल्जियम आज़ाद हो गया नीदरलैंड से। समझ गए? आप सर बोलोगे कि सर ब्रुसेल्स तो सर एक कट एक सिटी है, वो क्या आज़ाद हो गई सर? ब्रुसेल नहीं, पूरी बेल्जियम, यानी वो पूरी कंट्री आज़ाद हो गई। Clear? United Kingdom of Netherland से।
चलो romantic imagination and national feeling. अब यहाँ पे लोग बात करते थे, क्रिटिसाइज करते थे ग्लोरी ऑफ साइंस और लॉजिक, इस सब चीज़ों की बात मत करो, तुम बात करो पुरानी हिस्ट्री से लोगों को यूनाइट करने की, जो उनका लिटरेचर रहा है, जो उनका कल्चर रहा है, जो उनके गा-, गाने रहे हैं, जो उनके डांस रहा है, उससे तुम लोगों के बीच में यूनिटी को डिस्कवर करो। ऐसा एक कॉमन पास्ट रहा है, उसको तुम लाओ, उसको, उसके बेसिस पे तुम लोगों के अंदर नेशनलिज्म को इमर्ज करो, नेशनलिज्म की फीलिंग लेके आओ। ऐसा फीलिंग, फीलिंग समझ गया, फीलिंग लेके आओ, फीलिंग। ये कुछ वर्ड्स हैं जो कि समय के साथ साथ चेंज होते जाते हैं, चेंज हो जाते हैं, जैसे कि फीलिंग, फीलिंग को फीलिंग करते हैं लोग। अब फीलिंग भी एक फीलिंग वाला शब्द हो चुका है, जिसको बोलते ही फीलिंग आती है, समझ गए। मतलब समय के साथ हर चीज़ बदलाव, हर चीज़ में बदलाव होता है। आपको यहाँ से एक और चीज़ देखने को मिली कि सर समय के साथ साथ हर चीज़ में बदलाव होता है, कोई भी चीज़ स्टेगनेंट नहीं रहती। फीलिंग फीलिंग हो गई है। यही चीज़ आप कहीं भी कनेक्ट कर सकते हो। चलो यहाँ पे आते हैं, एक जर्मन फिलोसफर थे जॉन गॉटफ्रीड हर्डर, 1744 में 1703 से इनका टाइम पीरियड रहा है। ये सब फालतू की चीज़ें हैं, तुम लोगों के कॉन्सेप्ट कितने तुम लोग क्लियर हैं वो मैटर करता है, ठीक है। उनका आइडिया भी ये था, उन्होंने उनका भी आइडिया यही था कि हाँ पुराने जो हमारी बेसिक जो लिटरेचर है उसके बाद उसके बेसिस पे यूनाइट करो लोगों को। जो पुराने जो ओल्ड या कॉमन जो ओरिजिनल इनहेरिटेंस है जर्मनी के, उनको हम कहते हैं डांस वॉल्क्स। और पुराने फोकलोर्स और फोक टैंक्स, फोक डांस वगैरह की मदद से लोगों के बीच में यूनिटी डिस्कवर करो, ये आइडिया था रोमांटिसिज्म का, रोमांटिसिज्म, ओके, यानी आइडियोलॉजी ऑफ रोमांटिसिज्म, यानी वो वाला रोमांस नहीं, अलग वाला रोमांस, ठीक है। यहाँ पे एक लैंग्वेज ने भी एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करा। जब रशिया ने ऑक्यूपाई करा था पोलैंड को, आपको मैंने अभी बताया, तब पोलैंड में एक लैंग्वेज बोलती जाती थी, बोली जाती थी पोलिश, अभी बोली जाती, अभी भी बोली जाती है शायद, होगी यार नेशनल लैंग्वेज वहाँ की तो पोलिश होगी। उन लोगों ने नेशनल, उन लोगों के जो नेशनल सेंटीमेंट था वो दिखा उस लैंग्वेज के ज़रिए, मतलब कि लोगों ने उस लैंग्वेज को अपना हथियार बनाया और उस लैंग्वेज के ज़रिए, उस लैंग्वेज के ज़रिए रशिया जिसने दमन करा था उनकी कंट्री का, उसके खिलाफ लड़ाई लड़ी। तो यहाँ से हमको, हमको देखने को मिला कि लैंग्वेज ने भी एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करा है नेशनलिज्म को इमर्ज करने में। Hunger, hardship and poor revolt. Hunger मतलब क्या, बहुत हार्डशिप मतलब क्या, मतलब बहुत ज़्यादा भुखमरी है, गरीबी है और लोग पीड़ा में हैं। आज भी अगर लोग पीड़ा में होते हैं तो वो दोषी ठहराते हैं गवर्नमेंट को। ऐसे ही फ्रांस में भी पुअर रेवोल्यूशन हुआ था 1848 का। लुइस फिलिप को भागने पे मजबूर कर दिया था, फोर्स्ड टू फ्ली, यानी भागने पे मजबूर कर दिया था उनको। और सभी अडल्ट, और जो बाद में एक गवर्नमेंट की फॉर्म बनी थी, एक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट बनी थी, फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट बनी थी, जिसने सभी मेल, सभी मेल को, अब यहाँ पर सभी मेल को वोटिंग राइट मिल चुके हैं। पहले क्या था, सभी को इक्वल राइट्स मिले थे, अभी क्या है, सभी को वोटिंग राइट मिल चुके हैं मेल को। यहाँ भी अभी वुमेन नहीं आई है, वुमेन को वोटिंग राइट मिलेंगे नाइनटीन थर्टीज़ में, ऐसे कुछ टाइम पीरियड था। हम्म?
ठीक है, ये चीज़ समझ में आई। Masses migrate to town and overcrowded towns. देखो टाउन्स में बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन हो गई थी, लोग दर्द और पीड़ा में थे, कष्ट में थे, तो वो दोषी ठहराएंगे गवर्नमेंट को और गवर्नमेंट के ऊपर धावा बोलेंगे। गवर्नमेंट कौन थी इस टाइम पे? लुइस फिलिप की बॉर्बन डायनेस्टी। ठीक है, हम्म। लुइस फिलिप कब तक, कब तक जिंदा रहेगा यार ये बंदा? एटीन थर्टी से लेकर अभी तक जिंदा है, अठारह साल रहा। इसके बच्चों को राजा महाराजा बनना नहीं था क्या? उठा के फेंक देते, जैसे खुर्रम ने फेंका था अपने बाप को। उसको बाप कौन? जहांगीर, अकबर का बेटा। चलो ठीक है, ये सब हिस्ट्री की बातें अपन करेंगे ओ, कब? ट्वेल्थ क्लास के बाद। ठीक है, चलो अभी हम पढ़ते हैं 1848 दी रेवोल्यूशन ऑफ लिबरल्स, यानी फरवरी रेवोल्यूशन। जो आज़ादी की बात करते थे फिर लिबरल लोग, उनका रेवोल्यूशन जर्मनी, इटली, पोलैंड और ऑस्ट्रो हंगरी एम्पायर, इन सभी जगहों में सभी मेल और वुमेन कंबाइन हुए। देखो महिलाओं ने हर जगह पार्टिसिपेट करा है, बट उनकी आज़ादी की बात किसी ने नहीं करी है। Male and women combine and demand for one constitution and national unification and parliament. Okay, Germany में एक इंसिडेंस, इंसिडेंट हुआ था एटीन्थ मई 1848 में 831 इलेक्टेड, इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव, जो कि सारे मेल थे, मिले, और जो कि सारे बिजनेसमैन और प्रोफेशनल क्लास से बिलोंग करते थे। मैंने बोला ना कि जो लोग पढ़े पढ़ लिखे पढ़ लिख पढ़ लिख चुके थे, बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज लगी थी जिसके दौरान वो लोग, उन लोगों ने बिजनेस, अपना बिजनेस स्टार्ट कर दिया था। Frankfurt parliament convened in Saint Paul church, यानी सेंट पॉल नाम का एक चर्च है, वहाँ पर फ्रैंकफर्ट पार्लियामेंट लगी थी। वहाँ पर जो राजा था Fred Friedrich Wilhelm four, king of Prussia, उसने रिजेक्ट कर दिया था कि मैं आपका कॉन्स्टिट्यूशन नहीं मानूंगा और आपके और ट्रूप्स को बुला के, यानी ट्रूप्स को यानी आर्मी को बुला के, आप ऐसे शब्द लिखोगे ना, आर्मी लिखोगे तो हमारा इंडियन स्टाइल हो जाएगा, आप ट्रूप्स लिखोगे तो वो हो जाएगा यूरोपियन स्टाइल। आपको चैप्टर के हिसाब से, आंसर के हिसाब से अपना स्टाइल चेंज करना है। यहाँ पे अगर आपका यूरोपियन हिस्ट्री चल रही है तो आपको यहाँ पे ट्रूप्स लिखना है, और अगर हमारी इंडियन हिस्ट्री चल रही, अगर हमारी इंडियन हिस्ट्री, हिस्ट्री चल रही है तो आपको यहाँ पे आर्मी लिखना है। अंदाज़ा होना चाहिए आपका, एक तरीका होना चाहिए आंसर लिखने का। ट्रूप्स को कॉल करा और उसने भगा दिया इस असेंबली को, डिसबैंड कर दिया। ओके, तो अब देखो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा जो पॉलिटिकल राइट थी, बात थी पॉलिटिकल राइट ऑफ वुमेन, कहीं नहीं हुई। महिलाओं को इनफैक्ट जो यहाँ पे फ्रैंकफर्ट पार्लियामेंट हुई थी वहाँ पर सिर्फ और सिर्फ एज अ विजिटर गैलरी में खड़े होने का मौका दिया गया था, बस और सिर्फ और सिर्फ और बस। और उनको वोटिंग राइट्स देने का अधिकार भी नहीं था और ना ही, ना ही, ना ही उनको यहाँ पे इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव बनने का अधिकार था। अब भैया वोटिंग राइट है नहीं तो इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव तो खाक बनेंगी, समझ गए? हाँ ठीक है सर, ये तीन पॉइंट लिख देना कि वोटिंग राइट नहीं थी, वोटिंग राइट नहीं था उनको, और इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव बनने का अधिकार नहीं था, और लार्ज नंबर ऑफ वुमेन ने पार्टिसिपेट करता है। ये चीज़ें, ये तीन चीज़ें लिख देना, आपका आंसर हो जाएगा क्लियर।
ये तीन पॉइंट्स चाहिए उस उस जो एग्जामिनर है ना, उसको कुछ पॉइंट्स चाहिए होते हैं यार। सच सच बताऊँ आपको, सच्चाई कि आपको मार्क्स देता है हिस्ट्री वाला एग्जामिनर, आपके उसको कुछ पॉइंट्स दिख गए ना कि जो उसको पॉइंट्स पसंद है एनसीईआरटी के, जो उसको देख के यार यार दिल में फीलिंग आती है कि अरे भाई यार बस ये मुझे देखना था, तूने मुझे ये दिखा दिया मेरे बच्चे, ले मार्क्स ले ले। ये उसको पॉइंट्स देख दिए उसने, देख लिए उसने, तो उसके दिल में तसल्ली होती है कि बस मुझे मेरे पॉइंट, मुझे मेरे प्यारे पॉइंट्स देखने को मिल गए, अब मैं तुझे मार्क्स दे दूंगा, चाहे तू कुछ भी लिख, चाहे तू अगले तीन पॉइंट्स में कुछ भी लिख दे, मुझे मेरे जो दो पॉइंट्स देखने हैं वो दिखा दे बस बेटा मेरे। ओके, देखो making of Germany, Italy and Britain. Germany के राजा थे, जर्मनी के जो लार्ज और लैंडलॉर्ड्स थे उनको कहते थे जंकास, और प्रूशिया में रहने वाले थे ये लोग, जंकास जो थे प्रूशिया के थे ये लोग, मतलब प्रूशिया के जो लार्ज लैंडलॉर्ड्स हैं उनको हम कहते हैं जंकास। किंग ऑफ प्रूशिया नाम था विलियम वन। उन्होंने जनवरी सेवनटीन सेवेंटी, एटीन सेवेंटी वन में अपने आप को प्रोक्लेम करा कि मैं पूरे जर्मन एम्पायर का राजा हूँ। सेरेमनी हुई थी ट्रीटी ऑफ वर्सेल्स, यानी वर्सेल्स में। जर्मनी की एक सिटी है वर्सेल्स, वहाँ पे। हम्म, वर्सेल्स नहीं होगा यहाँ पे, वियना होगा शायद, क्योंकि वर्सेल्स तो फ्रांस की, यहाँ पे वन वियना होगा, वियना होगा यहाँ पर, गलत गलत लिखा है मैंने यहाँ पर शायद। ट्रीटी ऑफ सेरेमनी ऑफ वर्सेल होगा, सॉरी वर्सेल नहीं वियना होगा। वर्सेल तो राजधानी थी फ्रांस की, अपन ने पढ़ा है क्लास नाइन्थ में। छोड़ो आप बुक में चेक कर लेना, शायद हो भी सकती है वेसली, क्या पता उस टाइम पे कौन से कौन सा एम्पायर किससे किससे कंट्रोल में था, क्या पता। देखो चीफ मिनिस्टर ऑटो वॉन बिस्मार्क, उन्होंने तीन साल तक नहीं सात साल तक तीन वॉर्स लड़ी फ्रांस के साथ, डेनमार्क के साथ और ऑस्ट्रिया के साथ, और फिर जीत कर सारा एम्पायर दिया था विलियम वन को। उसके बाद फिर उन्होंने सेरेमनी करी थी। हम्म, और नेशन वाइड पूरे डोमिनेंस थी प्रूशिया की, क्योंकि प्रूशिया से आते थे विलियम वन। ओके, प्रूशिया की डोमिनेंस थी पूरी कंट्री में। इटली का यूनिफिकेशन हुआ, राजा थे William Victor Emmanuel two. Italy के यूनिफिकेशन में आपको चार नाम याद रखने हैं, Victor Emmanuel two, chief minister Cavour, Giuseppe Garibaldi और गुजीपी मजीनी अलग थे, वो वो रेवोल्यूशनरी थे। उनका जन्म हुआ था 1807 में, ये टाइम पीरियड है 1861 का, मैंने यहाँ पर टाइम पीरियड नहीं लिखा, 1861 का। हम्म, यानी गुजीपी गैरीबाल्टी ने जो नॉर्दर्न इटली था वहाँ पे जाके पीजेंट्स को मोबिलाइज करा और जो बॉबन किंग्स थे स्पेन के, वहाँ उनको भगा दिया साउथ सदर्न इटली से, और टू सिसिलीज वाले एरिया को कब्जा कर लिया। और नॉर्थ में चीफ मिनिस्टर कैवोर ने एक डेवलपमेंट थे जिनके अच्छे रिलेशन थे फ्रांस के साथ, फिर उन्होंने फ्रांस के साथ मिलकर सार्डिनिया पेलीमोंट से जो क्षेत्र है, सार्डिनिया पेलीमोंट एक क्षेत्र है, एक स्टेट है, जैसे हमारे भारत की स्टेट है हरियाणा, पंजाब, आप इस जो मैंने पहले बोला ना हरियाणा, मैंने जो यहाँ पे नाम लिया हरियाणा, इससे आप समझ सकते हो कि हरियाणा और पंजाब की क्या पॉपुलैरिटी है, क्या प्रॉस्पेरिटी है उसकी इन दोनों स्टेट्स की हमारी कंट्री के अंदर। कि मेरे मुंह पे पहला नाम आया हरियाणा। ऐसे ही मैं एक डेवलप कंट्री के नाम, डेवलप कंट्री के नाम लूँ तो मेरे मुंह पर सबसे पहला नाम आएगा अमेरिका। ये देख रहे हो, ये होती है अलग अलग चीज़ें जो आपको क्लास इलेवन से सीखने को मिलेंगी इकोनॉमिक्स में। चलो यहाँ पे आ जाओ वापस से। जो सार्डिनियन पेडमोंट एक स्टेट है इटली की, वहाँ के राजा थे विक्टर इमानुएल टू। तो नॉर्दर्न इटली को कैप्चर करने के लिए इनकी खुद की आर्मी और फ्रांस की आर्मी ने मिलके लड़ाई लड़ी थी नॉर्दर्न नॉर्थ में। वहाँ पे वहाँ की जो हैब्सबर्ग एम्पायर ने जो कब्जा कर रखा था उसको छुड़ाया फिर वहाँ से। और बीच में पॉप थे, पॉप ने खुद ही सरेंडर कर दिया, फिर बाद में पूरा इटली का यूनिफिकेशन हो गया था। ब्रिटेन में, ब्रिटेन में स्ट्रेंज केस है, यानी ब्रिटेन में ऐसा कोई सडन अपीवल नहीं हुआ। एक्ट ऑफ यूनियन पास हुआ था एटीन सौ सेवन में ब्रिटेन, इंग्लैंड और स्कॉटलैंड के बीच में, और फिर उन्होंने अपनी एक पॉलिटिकल आइडेंटिटी बनाई थी। और फिर बाद में अपन को अपन को देखने को मिला कि बाद में इन्होंने अपनी कंट्री का नाम चेंज कर दिया था, United Kingdom of Great Britain, Great Britain लिख दिया था। और बाद में फिर इन्होंने ऐसे ही फर्दर थोड़े बहुत है ना आयरन आयरलैंड को कैप्चर करा, फिर वो फिर वो बाद में दोबारा से आज़ाद हो गया था, फिर उसका तो थोड़ा सा एरिया था उसको कैप्चर कर लिया, फिर ऐसे ही उन्होंने पूरा ब्रिटेन बनाया, ऐसे यूनाइट फिर फिर ऐसे उन्होंने पूरा यूके बनाया, यूनाइटेड किंगडम। हम्म, देखो डिफरेंट एथनिक ग्रुप्स रहते थे पहले एटीन सिक्सटीज़ में। पहले क्या हुआ था, पहला पीपल क्या हुआ था एटीन सिक्सटीज़ में इंग्लैंड में कि उन्होंने अपनी जो राजा थे उसको भगा दिया था। इंग्लैंड, आयरलैंड, स्कॉटलैंड और वेलिश, ये चार रीजन है जहाँ पे अलग अलग तरह के लोग रहते थे रहते थे। देखो visualising the nation, allegory, allegory वहाँ बनाई गई। ये एलेगरी एक फीमेल फिगर है जो कि बनाई गई थी, जो कि दिखाती है, फीमेल फिगर हो जो कि दिखाती है नेशनलिज्म को। आप देखोगे नेशनलिज्म है क्या एलेगरी के फॉर्म में। जर्मनिया, जर्मनी की एलेगरी और मैरियाना फ्रांस की एलेगरी। इनकी एक खास बात है, इनके ओक लीव्स थे इनके सर पे और इनके सर पे थी रेड, रेड कैप। ओके, दो पॉइंट्स ध्यान रखना। फिर बाद में इनकी कलर ड्रेस कहती थी, वही अपने इनके, इनके नेशनल कॉस्ट, नेशनल फ्लैग वाली कॉस्ट्यूम थी इनकी। ओके, नेशनलिज्म एंड इम्पीरियलिज्म। अब मोस्ट ऑफ देखो, अब यहाँ पे आपको धीरे धीरे जो नेशनलिज्म था वो कन्वर्ट होने, कन्वर्ट होते हुए दिखेगा इम्पीरियलिज्म में। मतलब क्या, मेरा देश महान है, मेरा देश राज करे, मेरा देश आज़ाद हो, मेरे देश की एक पॉलिटिकल और इकोनॉमिकल आइडेंटिटी हो, ये सभी चीज़, ये सभी चीज़ें आती है नेशनलिज्म के अंदर। इम्पीरियलिज्म मतलब क्या कि हमारा देश ही आगे बढ़े, किसी और का देश आगे ना बढ़े, मुझे उस देश से जेलेसी होती है, बस ये है इम्पीरियलिज्म, समझे। अब जो बाल्कन रीजन था ऑटोमन एम्पायर का, देखो आपको यहाँ, आपको यहाँ से एक और चीज, एक और चीज़ सीखने को मिली, कभी घमंड मत करना। ऑटोमन एम्पायर ने कब्जा करा था eighteen eighteen fifty, eighteen fourteen fifty एट में कॉन्स्टेंटिनोपल, ग्रीस, कॉन्स्टेंटिनोपल पर यानी ग्रीस की राजधानी पर। और उसकी आज़ादी कब हुई थी आप मुझे बताना कमेंट सेक्शन में। आपने देखा था अभी तक, अभी भी अभी अपन ने देखा था ना। हाँ, अब उस एम्पायर ने जब कब्जा करा था, अब उस एम्पायर का डिसइंटीग्रेशन तो होगा कभी ना कभी। ऐसा कोई साम्राज्य रहा ही नहीं है जो हज़ारों साल से चलता, हज़ारों साल से चलता आया हो, उसका कभी डिसइंटीग्रेशन ना हुआ हो। बड़े बड़े साम्राज्य बने बिखरे, बने बिखरे, ऐसा ही था ऑटोमन एम्पायर का भी, बना बिखरा भी। कब बिखरा? 1871 तक। और उस समय में जब वो ऑटोमन एम्पायर बिखर रहा था, उसके छोटे छोटे रीजन टूट के आ रहे थे। ऑटोमन एम्पायर के राजा थे खलीफा, खलीफा को हरा दिया गया था फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में। ध्यान रखना इन चीज़ों को, अपन आगे कनेक्ट करेंगे। हम्म? बाल्कन रीजन जो एक क्षेत्र था, छोटा सा क्षेत्र था, उसमें छोटा सा क्षेत्र था, उसमें कई सारी छोटी छोटी कंट्रीज थी, बहुत ज़्यादा जियोग्राफिकल वेरिएशन थे, बहुत ज़्यादा अलग अलग एथनिक एथनिक ग्रुप्स थे। ओके, एथनिक ग्रुप क्या होते हैं? किसी भी एक बेसिस पे, कल्चर, रिलीजन, कास्ट या फिर और कलर, किसी भी बेसिस पे एक ही तरह के इंडिविजुअल इंडिविजुअल्स को अपन ने एक ही अलग अलग इंडिविजुअल्स को अपन ने एक ही ग्रुप में क्लासीफाई कर दिया है, तो होता है एथनिक ग्रुप। ओके, तो ऐसे ऑटोमन एम्पायर का डिसइंटीग्रेट होने के बाद बाल्कन रीजन आज़ाद हुआ। ये लोग छोटी छोटी कंट्रीज थी, जलती थी एक दूसरे से, लड़ती थी आपस में, और बात तो तब हो गई, लड़ रही हैं आपस में, कोई दिक्कत नहीं, छोटी छोटी कंट्री में कितना लड़ेंगी, कौन सा इनके पास एटम बम है, हम्म? कौन सा इनके पास न्यूक्लियर वेपन है, हम्म? दस पंद्रह दस पंद्रह सौ लोगों की आर्मी है, एक दो हज़ार की आर्मी है, लड़ेंगे आपस में, मरेंगे, हो गया काम। बट दिक्कत तब हो गई जब इनके पेरेंट्स या इनके बड़े बड़े साथी या इनके सपोर्टर्स कौन कौन है, Russia, Germany, England, Austro Hungary empire, और सबसे बड़ा नाम है जर्मनी का, हिटलर का, ध्यान रखना। और ऐसी जो आयरलैंड, इटली, ये सभी जो कंट्रीज थी, इन ये सभी आ गई इनकी छोटे छोटे बच्चों की लड़ाई में। यानी वो मेरा सपोर्टर है, मैं उसका सपोर्ट करता हूँ, तू उससे कैसे लड़ रहा है, अरे तू मेरे से लड़ रहा है, चल मैं अपने चल मैं अपने सपोर्टर को बुलाऊंगा। ऐसे ऐसे अपने अपने दोस्तों को बुलाने लगे। ऐसे बिग पावर, इसको अपन कहेंगे big power rivalry, big power rivalry. Okay, तो ऐसे ऐसे लड़ाई टेंशन डेवलप हुई। उसके बाद फिर लड़ना चालू हुआ, फिर लोगों ने लड़ते गए लड़के, फिर ऐसी बड़ी बड़ी लड़ाई हो गई, फिर ऐसे फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हो गया था। एंड रिजल्ट क्या है, आपकी एनसीईआरटी की लाइन देखो, aligned with imperialistic goals, aligned with imperialistic यानी जेलेसी वाले गोल्स और दूसरे का भलाई ना हो सके ऐसे वाले गोल्स, लेड टू यानी इसने बेस बनाया या फिर इसने ऐसा रिजल्ट रिजल्ट अपन को क्या दिया, डिजास्टर ऑफ 1914। मैं फिर से माफ़ी चाहूँगा, मैं ठीक से बोल नहीं पा रहा क्योंकि मुझे सुबह के टाइम में प्रॉब्लम होती है, माफ़ी चाहूँगा। India, Indian nationalism result of common struggle against Britishers. मैंने आपको बताया यहाँ पे एक राइज हुआ, फिर उसके बाद धीरे धीरे वो कन्वर्ट हुआ इम्पीरियलिज्म इम्पीरियलिज्म में। फिर बाद में क्या क्या हुआ था आपने देखा, हमारे देश में आपको यहाँ से लिंक मिलेगी चैप्टर नंबर टू की कि हमारे देश में जो कॉमन स्ट्रगल था, हमने कॉमन स्ट्रगल करा, हमने एक आज़ादी आज़ादी लड़ी, लड़ाई लड़ी ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट में, तो इससे हमारे बीच में यूनिटी डेवलप हुई। क्लियर? तो आपका चैप्टर नंबर वन कंप्लीट हो चुका है। धन्यवाद, अपने यहाँ तक वीडियो वीडियो देखी, धन्यवाद, जय हिंद। नोट्स आपको मिल जाएंगे फ्री ऑफ कॉस्ट हमारे व्हाट्सअप चैनल से, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। धन्यवाद, जय।